पाकिस्तान में शिक महिला का अपरहन कर जबरन धर्म परिवर्तन कर निकाह कराने की विरोध में शिक समाज की लोगों ने जिलादिकारी कारियाले पर पाकिस्तान का पुतला फुका जिसकी संबंद में जड़ा संकर गुरुद्वारा की अध्यक्ष जिसपाल सिंग ने बताय कर पीरित परिवार को नियाय दिलाने का कदम उठाएं ताकि पाकिस्तान में अल्प संक्यक हिंदू शिक सिंधी समाज के लोग सुरक्षित जीवन जी सके उन्होंने कहा पाकिस्तान में अल्प संक्यक हिंदू शिक सिंधी समाज असुरक्षा वभय के मौहौल में जी रहा है वहाँ आए दिन अल्पसंग एक समुदाय के लोग हत्या, फसाद, लूट पार्ट, अपरहन वा जबरन धर्म परिवर्तन के शिकार बनाए जा रहे हैं पाकिस्तान को इस बात की सीख हमारे भारत देश से लेनी चाहिए जहां सभी धर्म के लोग कितनी सोतंतरता और मेल मिलाप से रहते हैं अमिज सिंग, तेग सिंग, रूपा कॉर, त्रिलोचन सिंग, मनी कॉर, वंदना जैश्वाल, अमिज सिंग, सहित अने लोग मौजूद रहें इस संबन में कुरकपुर्णियों से बात करते हुए जटा संकर गुरुद्वारे के अध्यक सरदाज जस्पाल सिंग ने कहा पका फिसन मुर्दाब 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 पका इस्ताभाइबाब ताहस आने dobroton बढ अपयर पका पास्पास कर Dre – North приход, Dog, To Escape! Pakistan हुष्मियाओ, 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 ह मृताबाद पाकिस्तान मुर्दाबाद, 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 पाकिस्तान की क्या हर्दवाई, युदा जप्दाबाद, पाकिस् पाकिस्तान में अफगानिस्तान में जो है वहां पर एक शीक लड़की को जब्रण उठाके उसका धरम परिवलतन करवा के मुस्लिम बना के उसको एक मुस्लिम से जबदफ्ति शादी करा दी गया है अभी तो कुछ लड़कों को वापिस ने शीक समाज इससे बहुत तहात्त ह पाकिस्तान का पुतला फूग रहा है और भारत सरकार से डिमांड कर रहा है कि ऐसे लोगों को सक्त कारवाई की जाए कि किसी की हिम्मत ना पड़े कि किसी भी भाक्तिये पर कोई इस तरह का कारी कर सके यहीं अमलों की डिमांड है यहां पर